फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Carrion Comfort written by G M Hopkins. G M Hopkins एक इंग्लिश पोइट और प्रीस्ट थे। G. M. Hopkins को अक्सर डिप्रेशन के अटैक्स आते थे। 1885 के आसपास भी उन्हें ऐसे ही डिप्रेशन का अटैक आया था और उस दौरान उन्होंने कुछ सॉनेट्स लिखे थे, छः सॉनेट्स लिखे थे फर्स्ट टाइम उन्होंने, जिसमें से एक जो है वो है Carrion Comfort. इन सॉनेट्स को क्रिटिक्स terrible sonnets भी कहते हैं। तो आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो उन्हीं छः में से एक टेरिबल सॉनेट है, that is Carrion Comfort. अब इस टाइटल का मीनिंग समझ लेते हैं कि Carrion Comfort का मतलब क्या होता है। इस पोएम में Carrion Comfort डेस्पेयर को कहा गया है, निराशा को कहा गया है। लिटरल मीनिंग कैरी ऑन का होता है डिकेड फ्लेश, और यहाँ पर कैरी ऑन का मतलब है डेथ। और डेथ किस चीज़ की है? स्पिरिचुअल डेथ। मतलब पोएट का कहना है कि जब स्पिरिचुअल डेथ होती है इंसान में तभी वो निराशा को सरेंडर करता है। जब आपकी आस्था खत्म होती है तभी आप निराश होते हो। तो इसी कॉन्सेप्ट को लेकर इस पोएम को लिखा गया है। Not I will not carry on comfort despair, not feast on thee. अब ये एक ही लाइन में तीन बार not word का यूज़ किया गया है क्योंकि पोएट जो है वो एम्फोसिस करना चाहते हैं, इस बात को स्ट्रेस करना चाहते हैं कि चाहे जो भी हो जाए वो निराशा को सरेंडर नहीं करेंगे। Not I will not, नहीं मैं नहीं, Carrion Comfort despair, despair मतलब निराशा, जो कि तुम Carrion Comfort हो, जो कि स्पिरिचुअल डेथ के बाद में मिलने वाला कंफर्ट है। निराशा इंसान को कंफर्ट देती है क्योंकि जब निराश होता है इंसान तो he gets engaged in physical pleasures, okay, sensual pleasures. तो इसकी वजह से इसे कंफर्ट भी कहा गया है। तो पोएट कह रहे हैं कि नहीं, मैं तुम्हें Carrion Comfort डेस्पेयर, तुम्हें मैं सरेंडर नहीं करूँगा। Not feast on thee, feast का मतलब होता है फीड अपॉन, किसी चीज़ पर सर्वाइव करना। तो मैं निराशा पर सर्वाइव नहीं करूँगा, मैं निराशा को सरेंडर नहीं करूँगा। ऑन दी मतलब on you. Not untwist, untwist करना मतलब लूज करना, खोल देना। Not untwist slack, slack का मतलब weak. They may be these last strands of man in me, okay, these last strands of man का मतलब होता है, वैसे तो लिटरल मीनिंग है बोन्स एंड वेंस, लेकिन यहाँ पर है कि लास्ट स्पिरिचुअलिटी, ओके, स्पिरिचुअलिटी जो कुछ भी थोड़ा बहुत फेथ या आस्था बची है पोइट में वो, तो मैं अपने जो कुछ भी थोड़ी बहुत स्पिरिचुअलिटी आस्था बची है मेरे अंदर उसे मैं अनट्विस्ट नहीं करूँगा, लूज नहीं करूँगा, भले ही वो कितनी भी वीक हो चुकी हो। मतलब मेरे अंदर की स्पिरिचुअलिटी भले ही वीक हो चुकी है सिचुएशन की वजह से, लेकिन फिर भी मैं उसे पूरी तरीके से छोड़ नहीं दूंगा। मोस्ट वियरी, भले ही मैं बहुत थक चुका हूँ सिचुएशन की वजह से। Cry I can no more, और भले मैं ये चिल्ला रहा हूँ, रो रहा हूँ ये कह के कि I can no मोर, अब मुझसे नहीं होता, अब मैं कुछ नहीं कर सकता।
I can can something. तो पोइट कह रहे हैं कि अब यहाँ पे ऑप्टिमिज्म हमें दिखाई दे रहा है। पोइट कह रहे हैं कि I can, नहीं मैं कुछ तो कर सकता हूँ। He can still do something, something, और ये समथिंग वो क्या कर सकता है? होप, वो उम्मीद कर सकता है। किस चीज़ की उम्मीद है? विश डे कम, कि वो दिन आएगा जब पोइट को स्पिरिचुअल कंफर्ट मिलेगा। Okay, not choose not to be, not choose not, not choose का मतलब चूज नहीं करना और नॉट चूज नॉट मतलब चूज करना। Not choose not to be, poet क्या कर सकता है? He can still make a choice. किस चीज़ की चॉइस? कि he will live, he will exist, he will not surrender to despair. But ah, but O thou terrible. अब यहाँ पोइट कह रहे हैं कि ओ दाउ टेरिबल, दाउ का मतलब यू, टेरिबल यहाँ पर क्राइस्ट को कहा गया है, क्राइस्ट एज अ पनिशर, क्योंकि क्राइस्ट क्या करते हैं कि जो सीनर है, जो पापी है, उन लोगों को शिक्षा देते हैं। ओके, तो इसलिए यहाँ पर टेरिबल कहा गया है क्राइस्ट को। Why wouldst thou rude on me, तुम क्यों मेरे साथ में इतने रूड हो गए हो, इतने सख्त हो गए हो। Thy wring world right foot rock, wring का मतलब होता है स्क्वीज करना, मरोड़ना। Thy you squeeze world right foot rock, तुमने अपने राइट दाहिने पाव से मुझे रॉक किया है और स्क्वीज किया है। मतलब अकॉर्डिंग टू बाइबल, जहाँ पर क्राइस्ट को एज अ लायन डिस्क्राइब किया गया है और ये माना जाता है कि क्राइस्ट अपने दाहिने पाव से जो है वो दुनिया को रॉक करते हैं। सीनर लोग जो होते हैं, पापी लोग जो होते हैं, उन्हें वो शिक्षा देते हैं। Lay a lion limb against me, तुमने क्यों अपना जो लायन लिम्ब है, मतलब जो स्ट्रॉन्ग फुट है लायन के फुट की तरह, उसे क्यों मुझसे तुम, सॉरी, उस लायन लिम्ब से तुमने मुझे क्यों मारा है और या वो मेरे ऊपर क्यों है। Lay a lion limb against me, तुमने अपना दाहिना पाँव जो कि लायन लिम्ब की तरह स्ट्रॉन्ग है उसे मेरे ऊपर क्यों रखा है। स्कैन मतलब लुक क्लोजली, ओके, ठीक से देखना। Scan with darksome devouring eyes my bruised bones. Bruised का मतलब होता है इंजर्ड और डिवोरिंग मतलब जैसे कि अभी आप खा जाओगे किसी को। तो स्कैन, अब क्राइस्ट क्या कर रहे हैं कि लुकिंग क्लोजली, उनके आंखों में गुस्सा है, जैसे कि अब वो पोएट को खा ही जाएंगे, मार डालेंगे। विथ डार्क सम, डार्क सम क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा आंखों में बहुत ज़्यादा गुस्सा है। With darksome devouring eyes my bruised bones, मेरे बोन्स जो है वो ऑलरेडी इंजर्ड हो चुके हैं और तुम मेरी तरफ इतने गौर से देख रहे हो जैसे कि अब तुम मुझे मार डालोगे। एंड फैन, फैन यहाँ पर एक्चुअली वर्ब है जिसका मतलब होता है कि toss violently against the wind, हवा के झोंके में जो है वो ज़ोर ज़ोर से किसी चीज़ को पटकना। And fan O in turns of tempest me heaped there me frantic to avoid thee. Frantic का मतलब होता है भयभीत होना और टेम्पेस्ट का मतलब होता है बवंडर।
And fan and fan O in turns of tempest. Christ क्या कर रहे हैं कि पोइट को वायलेंटली बवंडर में जैसे घुमा रहे हो। मी हिप्ड देयर, और तुमने मुझे क्या किया है कि पटक दिया है, जैसे हिप पर किसी गार्बेज को फेंका जाता है उस तरीके से। Me frantic to avoid thee, और पोइट जो है वो बहुत ज़्यादा भयभीत हो चुका है क्योंकि वो क्राइस्ट को अब अवॉइड करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि क्राइस्ट जो है वो बहुत टेरिबल रूप में उसके सामने प्रेजेंट है। एंड फ्ली, और पोइट क्या कोशिश कर रहा है क्योंकि अब वो डर चुका है क्राइस्ट से, तो वो उनसे दूर भागने की कोशिश कर रहा है। वाई, क्यों तुम मेरे साथ में ऐसा क्यों बिहेव कर रहे हो? दैट, अब पोइट खुद ही इस सवाल का जो है जवाब दे रहे हैं। That my chaff might fly, chaff का मतलब होता है भूसा, मतलब ग्रेन से, अनाज से निकलने वाला जो भूसा होता है, अनवांटेड पार्ट जो होता है। तो पोइट कह रहे हैं कि that my chaff might fly, ताकि मेरे अंदर का जो भी भूसा है, मतलब पोइट यहाँ पे खुद को ग्रेन से कंपेयर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ताकि मेरे अंदर की जो भी अनवांटेड चीज़ें हैं, निगेटिव चीज़ें हैं, वो उड़ जाए। My grain lie sheer and clear, sheer and clear मतलब साफ हो जाना, ताकि मेरा जो अनाज है वो साफ सुथरा हो जाए। अब यहाँ पे लिटरल मीनिंग हमें नहीं लेना है, जैसे कि ग्रेन का जो हिप होता है, अनाज का जो ढेर होता है, उस पे से अगर हवा बहे तो क्या होता है कि चैफ जो है, भूसा जो है वो उड़ जाता है और साफ सुथरा अनाज जो है वो रह जाता है। अब क्राइस्ट को यहाँ पर विंड कहा गया है और पोइट को यहाँ पे ग्रेन कहा गया है, और पोइट के अंदर की जो निगेटिविटी है, जो भी उसमें की बुरी चीज़ है, उसे चैफ कहा गया है। तो क्राइस्ट एक विंड की तरह बहते हुए आते हैं और पोइट के अंदर की जो भी बुराइयां हैं उसे, मतलब उस चैफ को उड़ाकर लेकर जाते हैं ताकि पोइट में की सारी अच्छाई अच्छा ही रह जाए। Nay in all that toil that coil, nay का मतलब that is not all, in all that toil that coil. अब टॉयल और कॉइल यहाँ पर एक्चुअली इसका मीनिंग है कि पोइट के अंदर का डिस्टर्बेंस, जो भी उसके अंदर की, पोइट के अंदर की मानसिक अस्वस्थता थी, उसे यहाँ पर, उस डिस्टर्बेंस को यहाँ पे टॉयल कॉइल कहा गया है। Since seems I kiss the rod, और पोइट कह रहा है कि नहीं सिर्फ इतना ही नहीं है, आगे पोइट ये कह रहे हैं कि अंदर, उन पोइट के अंदर का जो भी डिस्टर्बेंस है वो अचानक से शांत हो गया, क्योंकि जब Christ as a punisher poet को पनिश कर रहे थे तो उस टाइम पर पोइट ने क्या किया कि उनके हाथ में का जो रॉड था, करेक्टिव रॉड, जिससे वो सीनर्स को पनिश करते हैं, करेक्ट करते हैं, उस रॉड को पोइट ने गलती से किस कर लिया। और रॉड ही नहीं, उसने गॉड के हैंड को भी टच कर लिया। माय हार्ट लो, लैप्ड स्ट्रेंथ, लैप्ड का मतलब होता है ऑब्टेन करना, पाना। जैसे ही पोइट ने ये किया, पोइट को एक स्ट्रेंथ मिली। Stole joy would laugh and cheer. Poet ने जैसे गॉड के हाथ को जब छू लिया तो उसमें एक तरीके का जॉय, एक तरीके की खुशी, परमानंद हो ग-, परमानंद वो पोएट महसूस करने लगा। वुड लाफ एंड चीयर। अब पोएट जो है वो हंसना चाहता है, खुश होना चाहता है, सेलिब्रेट करना चाहता है। अब पोएट के अंदर की जो भी निगेटिविटी थी, वो पेसिमिज्म जो था वो निकल चुका है। चीयर हुम दो, अब मैं किसको जो है वो चीयर करूँ, अपलॉड करूँ, किसकी सराहना करूँ। The hero whose heaven handling flung me, उस हीरो की, अब यहाँ हीरो कौन है, क्राइस्ट है। Whose heaven handling flung me, heaven handling का मतलब है कि Christ has the power to handle heaven. Okay, तो क्राइस्ट जो कि हीरो है, जो कि हेवन को भी हैंडल करते हैं, उन्होंने मुझे फेंक दिया, फ्लंग मी, फुट ट्रॉड मतलब अपने पैरों के नीचे जिन्होंने मुझे फेंक दिया ताकि वो मुझे ट्रैम्पल कर सके, मुझ पर चल सके बेरहमी से। फुट ट्रॉड मी और मी दैट फॉट हिम, या मैं अपने आप की सराहना करूँ जो भगवान के अगेंस्ट में खड़ा हुआ, जो भगवान से लड़ाई कर रहा था। ओ विच वन, मैं किससे अपलॉड करूँ? इज इट ईच वन, या मैं दोनों को अपलॉड करूँ, दैट, um, मतलब खुद को भी करूँ और क्राइस्ट को भी करूँ। Of how done darkness I wretch lay wrestling with my God, my God, sorry, that night that year. अब पोइट कह रहे कि दैट नाइट, वो रात, दैट ईयर, वो रात एक पूरे लंबे साल के जैसी थी। कौन सी रात? जब पोएट में स्पिरिचुअल डार्कनेस था, जब पोएट की स्पिरिचुअलिटी जो है वो लोएस्ट लेवल पे आ गई थी, जब वो ऑलमोस्ट डिस्पेयर को सरेंडर हो रहा था, जब वो गॉड के अगेंस्ट कंप्लेंट कर रहा था, वो रात मानो एक साल की तरह लंबी थी, क्योंकि पोएट मेंटली जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब था। Of how dare darkness I wretch, wretch का मतलब यहाँ पर अभागा है। ओके, आई रेच, पोएट खुद को यहाँ पे अभागा कह रहे हैं कि of how dare darkness I wretch lay wrestling, अब मतलब पोएट कह रहे हैं कि वो रात, वो रात एक लंबे साल के जैसी थी जिसमें मैंने ये डेयरिंग की, जिसमें मैंने ये बेवकूफ़ी की कि मैं अपने दिल में का जो अंधेरा था उसकी वजह से मैं अभागा ले रेसलिंग अपने ही भगवान से फाइट कर बैठा। With my God, my God, मतलब मैं अपने भगवान से लड़ पड़ा, मैं कितना मूर्ख हूँ।
अब यहाँ पर पोइट ये भी कहना चाहते हैं, जब पोइट ये सवाल पूछ रहे हैं कि मैं किसको अपलोड करूँ, of each one, is it each one, ये जब पोइट कह रहे हैं तो यहाँ पर एक्चुअली यूनिटी बताई गई है पोइट और क्राइस्ट में। मतलब हर एक हिसाब पोइट जो है वो क्राइस्ट से लड़ रहा था तो यह आउटर कन्फ्लिक्ट है, लेकिन एक्चुअल में दोनों एक ही है, हम सभी जो है वो भगवान के ही अंश है, तो इसलिए यहाँ पर यूनिटी बताई गई है। और वो एक रात को एक लंबा साल इसलिए बताते हैं क्योंकि वो जो था वो रात का जो एक्सपीरियंस था पोइट के लिए, जब स्पिरिचुअल डार्कनेस था उसके दिल के अंदर, तो उसको पोइट टेरिबल एक्सपीरियंस कहते हैं, क्योंकि वो सिंगल नाइट जो थी जब पोइट के पास में उसकी स्पिरिचुअलिटी की पावर नहीं थी तो डेस्पेयर उस पर हावी हो रही थी, निराशा उस पर हावी हो रही थी, इसलिए वो रात उसे एक साल की तरह लंबी लग रही थी। तो ये था इस पोएम का एनालिसिस। अगर आपको समरी अच्छी लगी हो तो don't forget to subscribe to the channel and hit the like button.